हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। आज हम बनाने वाले हैं पनीर, वो भी घर पर। तो देखिए कैसे बनता है घर का बना हुआ हेल्थ के लिए और टेस्ट में दोनों ही अच्छा होता है। तो हमने यहाँ पे जो दूध डाल लिया है, दूध जो है बिल्कुल नॉर्मल है, ना ही दूध से कोई महक आ रही है, ना ही दूध ऐसा है कि फटने वाला है, नहीं, दूध नॉर्मल है। लेकिन हमारी नई नई भैंस जो है वो उसने वो ब्याई हुई थी तो उसने दूध दिया था, तो उसका दूध है। तो क्या होता है कि ऐसा दूध जो है ज़्यादातर फट ही जाता है। लेकिन देखते हैं अगर आपका नॉर्मल दूध भी है तो उसको आप ऐसे गैस पे चढ़ा लीजिए गर्म करने के लिए, और अगर आपकी नई नई भैंस का दूध है तो वो अपने आप फट जाएगा, और अगर आपका नॉर्मल दूध है तो उसमें आपको थोड़ा सा है लस्सी भी डालनी पड़ेगी। तो यहाँ पे क्या है कि हमारी नई नई भैंस का दूध जो है फट नहीं रहा था, मतलब इतना ज़्यादा था कि पीने लायक दूध था। तो मैंने जो है क्या करा, मैंने उसमें जो है थोड़ी सी लस्सी डाल ली, क्योंकि मैंने यहाँ पे चेक करके देखा कि दूध जो है फट नहीं रहा। तो यहाँ पे जो है आपको एक या दो बूंद यहाँ पे लस्सी नहीं डालनी है, आपको कम से कम आधा गिलास जो है लस्सी डालनी है। ये मैंने आधा गिलास जो है लस्सी डाल दी। अब ये जैसे मैंने लस्सी डाली तो लस्सी डालते ही मैं अब आपको इसमें चम्मच फेर के दिखाऊंगी कि कितना ज़्यादा एक ही दम असर दिखाता है ये, और एक ही दम जो है आपका पनीर जो है फट जाता है। तो अभी देखो एक ही दम यहाँ पे अब निकलने लगी ना थोड़ी थोड़ी डली सी। तो यहाँ पे क्या है कि ये लस्सी डालते हमारा दूध जो है वो फट गया तभी, है ना। तो यहाँ पे हमारा जो पनीर जो इसी से बनेगा। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा इसको और ज़्यादा उबाल लेते हैं। आप इसको जितना ज़्यादा अच्छे से उबालेंगे उतना ज़्यादा जो है दूध का पनीर बन जाएगा और पानी जो है हल्का सा अलग निकल आएगा। तो यहाँ पे आपको इसके लिए इसको अच्छे से उबालना होगा। तो जब तक हम उबालते हैं तो उबालने तक हमें वेट करना है प्रॉपरली, इसको अच्छे तरीके से उबालते रहना है, चम्मच घुमाते रहना है ताकि वो नीचे से ना लगे। वैसे लगता तो है ही, लेकिन आपको फिर भी कोशिश करनी है कि आप चम्मच घुमाते रहें ताकि नीचे से ना लगे। तो ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो जानने के लिए, घर में हम नॉर्मल जो खाना बनाते हैं उसी के बारे में जानकारियाँ जानने के लिए और अलग अलग टिप्स जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पे कुकर रख दिया मैंने, कुकर के ऊपर छालनी रख दी और छालनी के ऊपर मैं एक यहाँ पे एक तौलिया टाइप या आप जो भी कपड़ा जिसमें आपको पनीर जो है वो बाद में बांध के रखना है वो रख लीजिए। ये मैंने क्यों रखा है, ताकि मैं इसके ऊपर जब पनीर डालूँ तो वो जो है छालनी से पानी नीचे चला जाए, पनीर जो है वो कपड़े के ऊपर ही रह जाए और फिर मैं यहाँ पे पनीर जो मेरा अलग हो जाएगा, पानी अलग हो जाएगा और फिर मैं पनीर को बांध के बाहर टांग दूँगी, जिससे चार पाँच घंटे बाद फिर वो हमारा पनीर तैयार हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे आराम आराम से कर लेना है कर लेना है क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्म होता है ये और भाप भी बहुत ज़्यादा आती है। तो आपको जो है आराम आराम से आराम से करो, ध्यान से करो ताकि आपके हाथ ना जले। मेरे यहाँ पे जो पतीला था उसके कोई पकड़ने का नहीं था, तो मैं आराम आराम से कर रही हूँ ताकि मेरे हाथ ना जले।
और यहाँ पे आपको इसको ऐसे डाल लेना है। तो इसको डालने के थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना होगा कि यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, क्या कुछ तरीका कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बड़ा कपड़ा लेके आई हूँ जिससे मैं इसको जो है निकाल सकूँ। तो ये जो है आपको अपने हिसाब से सारी चीज़ें करनी है। तो यहाँ पे क्या है, आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा भाप उठ रही है, कितना ज़्यादा गर्म है वो। और इसमें जो है मैं आराम आराम से डालते डालते एक एकदम पनीर भी जो है वो डाल दूँगी। तो यहाँ पे पहले जो है सारा का सारा पानी निकल रहा है। पानी निकलने के बाद हमारा जो बचेगा ना वो पनीर होगा। तो ये पनीर जो है यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट स्टेट में है और काफ़ी ज़्यादा मतलब ऐसे पतला पतला सा है। और ये अभी सब्ज़ी में डालने वाला पनीर अभी नहीं बना है, अभी इसको हमें बनाना है अच्छे से। तो इसको जो है हम इसमें ऐसे डालते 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 जाते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट करना होगा इसको डालने के लिए। तो यहाँ पे मैंने इसको ऑलमोस्ट डाल दिया है। तो मैं अपने एक हाथ से रिकॉर्ड कर रही हूँ और एक हाथ से इसको कर रही हूँ। तो थोड़ा सा कैमरा का सेटिंग जो है वो थोड़ी सी चेंज होती रहती है, तो उसके लिए थोड़ा प्लीज़ माइंड मत करना, अगर माइंड करो तो सॉरी पहले से। तो यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना ऐसी वीडियोस के लिए। तो मैंने कहा था कि चम्मच घुमाते रहना वरना ऐसे लग जाएगा। देखो मेरा भी लग गया क्योंकि मैं वीडियो रिकॉर्ड करने में बिज़ी थी ना। तो यहाँ पे जो है ये मैंने एक बार अच्छे से इसको साफ़ कर लिया चम्मच के साथ और उसमें जो है मैंने डाल लिया ताकि वेस्ट ना जाए, क्योंकि ये भी दूध का हमारा प्यारा सा और टेस्टी सा हेल्दी पनीर है, वेस्ट नहीं जाना चाहिए। तो यहाँ पे कर लिया। अगर इसमें थोड़ा बहुत बचता भी है तो आप जो है इसको वैसे ही भैंस को दे सकते हैं या आप फिर इसको सिंपली वॉश कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है हमने जो है इसको अच्छे से डाल लिया। अब चम्मच के साथ मैं इसको दबाऊंगी, नीचे जो छालनी है छालनी गिरेगी नहीं, हमने सेट कर रखी है प्रॉपरली। आपको भी एक ऐसी सेटिंग ही बना लेनी है कि आपको नीचे कोई भी पतीला या कुकर या कुछ भी रख के उसके ऊपर छालनी रख के फिर उसके ऊपर कपड़ा रख के और उसके ऊपर फिर पनीर डाल दीजिए, पानी नीचे चला जाएगा। और ऐसे चम्मच के साथ मैं इसका सारा पानी जो निकाल रही हूँ कि सारा पानी अच्छे से निकल जाए और ये जो बिल्कुल ड्राई हो जाए, सूखा हो जाए। और यहाँ पे जैसे ही ये सूखा होगा, ड्राई होगा, जब मुझे लगेगा कि इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं बचा है या थोड़ा बहुत पानी बचा है तो मैं इसको जो है बांध दूँगी। बांधना कैसे है कि आपको इसको चारों कोनों से उठाना है प्रॉपरली। अब एक बार इसको जो है मैं कर लेती हूँ। अब बांधना कैसे है वो मैं आपको थोड़ा बहुत दिखा देती हूँ कि कैसे करना है। एक क्लिप तो मेरी आ ही नहीं पाई, रिकॉर्ड ही नहीं कर पाई मैं। तो यहाँ पे इसको चारों कोनों से उठा लेना है आपको और फिर इसको गोल गोल घुमा के यहाँ पे एक गांठ लगा देनी, फिर ऊपर एक और गांठ लगा देनी है ताकि वो टांगने के लिए काम आए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पानी जो टपक रहा है और ये पानी जो काफ़ी देर तक टपकेगा तो ये पानी जो अच्छे से निकल जाए इसके लिए हमें इसको बांध के अच्छे से हमें क्या है टांग देना है। तो ये मैं लेके जा रही हूँ अपना बाहर टांगने के लिए, क्योंकि क्या होता है कि ये जो चीज़ होती है बाहर ही टंगी हुई जो है ये ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। क्योंकि क्या होता है कि पानी अच्छे से टपक जाता है और जो पानी जो है अगर घर में टपकेगा तो नमी होगी।